नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे हिंदी ज्ञान बोध चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 13 नवंबर को जो एग्ज़ाम हुआ था UPHESC का assistant professor Hindi subject से, उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैंने प्रीवियस जो एग्ज़ाम हुए थे एडवर्टीजमेंट नंबर 46 और 47 उसके बिहाफ पे निकाली है मैंने। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर 46 की कट ऑफ देख लेते हैं जो उस समय निकाली गई थी। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे देखिए 144.33 निकाली गई थी। ओबीसी की जो कट ऑफ निकाली गई थी 144.33। तो यहाँ पे जनरल और ओबीसी दोनों कैंडिडेट के लिए, दोनों ही कैटेगरी के लिए यहाँ पे सेम ही कट ऑफ निकाली गई थी। और एससी की कट ऑफ यहाँ पे देखिए 129.9 निकाली गई थी। तो ये एडवर्टीजमेंट नंबर 46 की कट ऑफ निकाली गई थी। अब हम एडवर्टीजमेंट नंबर 47 की कट ऑफ देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो उस समय निकाली गई थी कट ऑफ यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ सत्तावन पॉइंट पैंसठ, ओबीसी की यहाँ पे एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच। तो यहाँ पे देखिए जो ओबीसी की कट ऑफ है जनरल की कट ऑफ से हाई है। तो ये कट ऑफ एक तो नंबर ऑफ कैंडिडेट के बिहाफ पे, दूसरा जो प्रश्नों के लेवल होते हैं उनके बिहाफ पे ये कट ऑफ निकाली जाती है। तो उस समय जो ओबीसी के कैंडिडेट थे उनकी संख्या ज़्यादा थी, जिस वजह से ये जो कट ऑफ है ये हाई चली गई। और एससी की जो कट ऑफ है वो उस समय निकाली गई थी एक सौ पचास पॉइंट उनसठ। तो एडवर्टीज़मेंट नंबर सैंतालीस की ये कट ऑफ निकाली गई थी। अब हम यहाँ पे एडवर्टीज़मेंट नंबर 50 की कट ऑफ देखेंगे, जो अभी 13 नवंबर को एग्ज़ाम हुआ था उसकी मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ निकाली है। जो ये श्योर नहीं है, ऊपर नीचे जा सकती है, तो आप इसको श्योर मत मानिएगा और मुझे कमेंट सेशन में कमेंट करके अपशब्द ना कहिएगा, रिक्वेस्ट है आप सभी से। तो ये मैंने एक्सपेक्टेड बताई हुई है। आप में से किसी ने मुझे, कईयों ने पूछा था कि क्या कट ऑफ जा सकती है, तो मैंने एक छोटा सा वीडियो बना के आपको अवगत करवाया है। उम्मीद करती हूँ पसंद तो आया ही होगा आप सभी को। तो जनरल की कट ऑफ यहाँ पे देखिए 170 से 180 के बीच में जा सकती है, ओबीसी की यहाँ पे 165 से 175 के बीच में और एससी की 150 से 160 के बीच में। तो जो अभी 13 नवंबर को जो एग्ज़ाम हुआ था, ना ज़्यादा कठिन हुआ था ना जो ना ही ज़्यादा इजी हुआ था। तो जिन्होंने तैयारी अच्छी की थी उनके 70 प्लस क्वेश्चन तो आराम से सही हुए ही होंगे, या 80 भी जा सकते हैं पेपर वन और पेपर टू को मिला के। तो यहाँ पे जिनके अगर 70 प्लस क्वेश्चन सही होते हैं तो आ, उनका जो इंटरव्यू कॉलिंग है उनका पक्का इंटरव्यू कॉलिंग आएगा ही आएगा। सत्तर प्लस क्वेश्चन सही करने वाले कैंडिडेट अपने आप को सेफ जोन में समझ सकते हैं। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ निकाली थी मैंने, उम्मीद करती हूँ पसंद आया होगा आप सभी को। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और जो हिंदी का एग्ज़ाम हुआ था assistant professor का, इसकी जल्द ही मैं व्याख्या सहित इसके ऊपर वीडियो लेकर आऊँगी प्रश्न पत्र के ऊपर। 2012 और 2016 का प्रश्न पत्र तो मैंने उपलब्ध करवा दिया है अपने चैनल पे।
जल्द ही 2021 का भी उपलब्ध करवा दूंगी व्याख्या सहित। तो इसी तरह बने रहें हमारे चैनल के साथ। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।